नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना चैनल Gk Hub Pro में। आज बेहद ही खास और बेहतरीन सवाल बताने वाले हैं। यह video आपके लिए बेहद ही उपयोगी साबित होने वाला है। यदि आप इन सवालों के जवाब पहले से जानते हैं तो कमेंट करके उसका जवाब जरूर बताएं और video को पूरा अंत तक अवश्य देखिए। आपका पहला सवाल है, भगवान Ram Mandir परिसर के चारों कोनों में किसकी स्थापना की जाएगी? आपके ऑप्शंस हैं ए अशोक स्तंभ, बी तिरंगा, सी मंदिर, डी कमल। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी मंदिर। आपका दूसरा सवाल है, अयोध्या में स्थित Ram Mandir की आधारशिला किसने रखी थी? आपके ऑप्शंस हैं A Narendra Modi, B Champat Rai, C Mohan Bhagwat, D Mahant Nritya Gopal Das. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए नरेंद्र मोदी। आपका तीसरा सवाल है, Ram Mandir केस में मुस्लिम पक्ष को सुप्रीम कोर्ट द्वारा मस्जिद के लिए कितने एकड़ भूमि की घोषणा की गई? आपके ऑप्शंस हैं ए चार एकड़, बी पाँच एकड़, सी आठ एकड़, डी नौ एकड़। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी पाँच एकड़। आपका चौथा सवाल है, 1988 के नक्शे में Ram Mandir की ऊंचाई कितनी थी? आपके ऑप्शंस हैं ए 101 फीट, बी 121 फीट, सी 141 फीट, डी 175 फीट। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 141 फीट। आपका पांचवा सवाल है, बाबरी मस्जिद के विध्वंस के समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? आपके ऑप्शंस हैं A Rajnath Singh, B Mayawati, C Mulayam Singh Yadav, D Kalyan Singh. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी कल्याण सिंह। आपका छठा सवाल है, Ram Mandir विवाद का फैसला कितने जज की पीठ के द्वारा सुनाया गया? आपके ऑप्शंस हैं ए तीन, बी चार, सी पाँच, डी छह।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी पाँच। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो रोजाना देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दीजिए। आपका सातवां सवाल है, फैजाबाद का नाम बदलकर अयोध्या कब किया गया? आपके ऑप्शंस हैं ए मई 2018, बी नवंबर 2018, सी फरवरी 2019, डी नवंबर 2019। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी नवंबर 2018। आपका आठवां सवाल है, Ram Mandir का निर्माण कितने एकड़ जमीन पर किया जा रहा है? आपके ऑप्शंस हैं ए दो दशमलव तीन एकड़, बी दो दशमलव पाँच एकड़, सी दो दशमलव सात एकड़, डी दो दशमलव नौ एकड़। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी दो दशमलव सात एकड़। आपका नौवां सवाल है, श्री राम भूमि अयोध्या को अन्य किस प्राचीन नाम से जाना जाता था? आपके ऑप्शंस हैं A Kaushala, B Kaikeyi, C Saket, D Rameswaram. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी साकेत। आपका दसवां सवाल है, बाबरी मस्जिद किसके द्वारा बनवाई गई थी? आपके ऑप्शंस हैं A Mir Baqi, B Babur, C Shahjahan, D Aurangzeb. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए मीर बाकी। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो रोजाना देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दीजिए। आपका ग्यारहवां सवाल है, सुप्रीम कोर्ट ने किस आर्टिकल द्वारा दी गई शक्तियों का प्रयोग कर Ram Mandir केस में फैसला सुनाया है? आपके ऑप्शंस हैं ए अनुच्छेद 25, बी अनुच्छेद 28, सी अनुच्छेद 142, डी अनुच्छेद 151। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी अनुच्छेद 142। आपका बारहवां सवाल है, उन्नीस सौ बानवे में बाबरी विध्वंस के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? आपके ऑप्शंस हैं A R Venkataraman, B Shankar Dayal Sharma, C Jarnail Singh, D K R Narayanan.
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी शंकर दयाल शर्मा। आपका तेरहवां सवाल है, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट को कितना क्षेत्र आवंटित किया गया? आपके ऑप्शंस हैं ए पचास एकड़, बी साठ एकड़, सी सत्तर एकड़, डी अस्सी एकड़। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी सत्तर एकड़। आपका चौदहवां सवाल है, अयोध्या में Ram Mandir निर्माण के लिए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की स्थापना कब की गई? आपके ऑप्शंस हैं ए ग्यारह नवंबर 2019, बी 19 दिसंबर 2019, सी 10 जनवरी 2020, डी 5 फरवरी 2020। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी 5 फरवरी 2020। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो रोजाना देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दीजिए। आपका पंद्रहवा सवाल है, Ram Mandir केस पर आखिरी फैसला कब सुनाया गया था? आपके ऑप्शंस हैं ए 21 अक्टूबर 2019, बी 9 नवंबर 2019, सी 11 दिसंबर 2019, डी 2 जनवरी 2020। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी 9 नवंबर 2019। आपका सोलहवां सवाल है, Ram Mandir का निर्माण किसके द्वारा करवाया जा रहा है? आपके ऑप्शंस हैं ए उत्तर प्रदेश सरकार, बी श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र, सी भारत सरकार, डी विश्व हिंदू परिषद। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र। आपका सत्रहवां सवाल है, विवादित भूमि पर निर्मित बाबरी मस्जिद को कब तोड़ा गया? आपके ऑप्शंस हैं ए पाँच मई उन्नीस सौ नब्बे, बी सत्रह जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे, सी छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, डी तेईस अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे। आपका अठारहवां सवाल है, बाबरी विध्वंस के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? आपके ऑप्शंस हैं A Atal Bihari Vajpayee, B P V Narasimha Rao, C Indira Gandhi, D Morarji Desai.
आपका सही जवाब होगा option B PV Narasimha Rao. आपका उन्नीसवां सवाल है, Ram Mandir से कौन सी विवादित घटना जुड़ी हुई है? आपके ऑप्शंस हैं ए मीना मस्जिद, बी बाबरी मस्जिद, सी मदीना मस्जिद, डी औलिया मस्जिद। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी बाबरी मस्जिद। आपका बीसवां सवाल है, Ram Mandir कितनी लागत में बनकर तैयार होगा? आपके ऑप्शंस हैं ए 600 करोड़, बी 1200 करोड़, सी 1800 करोड़, डी 2400 करोड़। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 1800 करोड़। आपके लिए सवाल है, रावण किस वाद्य यंत्र को बजाया करता था? आपके ऑप्शंस हैं ए वीणा, बी सरोद, सी मंजीर, डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आप लोग कमेंट करिए
और video के अंत में अपना टोटल स्कोर जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगले video में नए सवालों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। दोस्तों, ऐसी ही video रोजाना देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दीजिए।